और मेरे देश के नोजवानों कैसे हूँ आप सब तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसी आठ गाड़ियों के बारे में जो की 2020 में इंडिया में आने वाली है तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए आये हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके दबा दीजिए बेल आइकन को क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रुजाना ऐसी ही वीडियो लात रहता हूँ तो पहली बाइक है TVS Zeppelin जो की एक Cruiser बाइक है और इस बाइक का इंतजार काफी समय से किया जा रहा था क्योंकि इसका Looks and Design भारतियों को काफी पसंद आ रहा है इसके Features के बारे में बात किया जाए तो इसमें आपको Dual Channel ABS मिलेगा LED Headlamp इस बाइक में आपको मिलेगा with LED Indicators Upside Down Suspension इस बाइक में दिये गए हैं लेकिन हो सकता है कि इंडिया में Price Cutting करके इस बाइक में आपको Normal Telescopic Suspension मिले Launch Date के बारे में बात किया जाए तो February 2020 तक ये बाइक इंडियन मार्केट में आ जाएगी और इसका एकस्पेक्टेड प्राइस है एक लाख बीस हजार एक शोरूम अब इंजन के बारे में बात किया जाए तो इसमें आपको मिलेगा 220 CC का सिंगल सिलेंडर Liquid Cooled BS6 इंजन जिसकी maximum power है 20 BHP at 8500 RPM और टॉर्क है 18.5 Nm at 7000 RPM तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी क्रूजर बाइक है short riders के लिए भी ये बाइक comfortable है ground clearance भी इस बाइक का 160 mm है जो कि ठीक है आप off-roading भी कर सकते हो टायर भी पीछे का आपको मोटा मिलता है जिससे road पर टायर की gripping बनी रहेगी और इस बाइक में maintenance cost भी कमाएगा बाकि जो भाइलोग दिल से इस बाइक का weight कर रहे हैं वो comment box पर जरूर लिखिए TVS Zeppelin दूसरी बाइक है Royal Enfield Classic 350 BS6 दोस्तों शायद ही ऐसा कोई होगा जो इस बाइक को ना जानता हो बच्चे बच्चे को भी पता है आखिर bullet क्या चीज है Royal Enfield अगर बात करें कि इसमें आपको क्या नया देखने को मिलेगा तो पहला इसमें आपको BS6 engine मिलेगा दूसरा carburetor variant को हटा दिया जाएगा और fuel injected variant आ जाएगा जो की अच्छी बात है fi variant से आपका mileage भी increase होगा तीसरा change अब इसमें आपको new alloy wheels मिलेंगे with tubeless tire out of the market आपको डलवाना नहीं पड़ेगा company से ही आपको alloy wheel add होकर आएंगे fourth color आपको नए मिलेंगे तीन colors के option आएंगे classic matte black, classic chrome और gun metal gray अब ये color पुराना है लेकिन हो सकता है कि graphics इसमें आपको नए देखने को मिले लेकिन chrome color में आपको alloy wheel नहीं मिलेंगे क्योंकि alloy इसके color पर match नहीं कर रहे थे इसलिए इसमें आपको spoke wheels मिलेंगे क्योंकि इसके color पर spoke wheels जचते हैं launch date के बारे में बात किया जाए तो वैसे तो ये December 2019 में launch हो रही थी लेकिन कुछ technical issues के कारण bike launch नहीं हो पाई लेकिन January 2020 तक ये bike 100% Indian market में launch हो जाएगी और इसका expected price होगा एक लाख सत्तर हजार इंजिन के बारे में बात किया जाए तो इसमें आपको मिलेगा 346 CC का single cylinder 4 stroke twin spark air cooled F5 BS6 engine जिसकी maximum power है 20 PS at 5250 RPM और torque है 28 Nm at 4000 RPM बाकि बुरट लवर comment box पर ज़रूर बताइए कि आप इस bike को लेना पसंद करोगे की नहीं तीसरे नमबर पर आती है Yamaha MT-03 दोस्तो European country में ये bike अभी अभी launch हुई है और वहाँ पर ये काफी अच्छा perform कर रही है naked street fighter design है इसका और एक monster type look ये bike सामने से appear करती है launch date के बारे में बात किया जाए तो April 2020 तक ये bike launch हो जाएगी और इसी के साथ Yamaha R3 को भी launch करेगी क्योंकि दोनों ही bike का segment सेम है और R3 ने इंडिया में भी अच्छा perform किया है इसलिए इसमें new colors add करके और कुछ छोटे मोटे changes करके company दोनों ही bike को launch साथ में करेगी इसमें engine आपको मिलेगा 321 CC का twin cylinder 4 stroke liquid cooled 4 valve DOHC BS6 engine जो maximum power देगा 41.4 PS at 10,750 RPM की और torque मिलेगा 29.6 Nm at 9,000 RPM पर विथ dual channel ABS और इसका expected price है 3,00,000 X showroom Delhi फोर्थ नंबर पर है most awaited bike Honda CBR250RR दोस्तों इंडिया में तो इस bike का काफी बेस अबरी से इंतजार किया जा रहा है क्योंकि Honda company ने इस bike को इतना aggressive और sporty design दिया है कि अगर आप इसको एक दफा देख लोगे तो आपको भी इससे प्यार हो जाएगा बाकि जब 2018 में CBR250R का new model launch हुआ था तो ये जादा लोगों के दिलों में राज नहीं कर पाई क्योंकि वही old model जैसा design था और company को भी इंडिया से अच्छे response नहीं मिल रहे थे 250R को लेकर लेकिन अब Honda company ने confirm कर दिया है कि May 2020 तक वो इस CBR250R को इंडियान मार्केट में launch कर देंगे और इसका expected price होगा तीन लाख एक शोरूम और दोस्तो इस bike में आपको धेर सारे colors के option भी मिल जाएंगे इंजन भी इसमें आपको powerful मिलेगा 249.7 CC का twin cylinder 4 stroke 8 valve liquid cool FI BS6 इंजन इसमें आपको मिलेगा जिसमें maximum power होगी 39 BHP at 12500 RPM की और torque होगा 23.3 Nm at 11000 RPM का with dual channel ABS पाँचवे नमबर पर है Benelli 302S दोस्तो इस bike का look काफी sporty है और आपको पता होगा कि Benelli looks में कोई भी कसर नहीं छोड़ता है LED headlamp इस bike में आपको मिलेगा with projector bulb जो इस bike को एक शांदर look देते हैं neon green color especially इस bike का मुझे काफी पसंद आया है लेकिन और भी colors के option है white, red, red black और neon green और TFT meter इस bike में आपको मिलेगा और Benelli ने हाल ही में Imperial 400 और Leon Chino 250 को भी launch किया है Indian market में और अब ये 302S को भी launch करेंगे और इसका launch confirm हो गया है March 2020 तक ये bike इंडिया में launch हो जाएगी और इसका expected price होगा 3,20,000 X showroom अब engine की बात की जाए तो 300 CC का twin cylinder 4 stroke liquid cooled 4 valve DOHC FI BS6 engine मिलेगा जिसकी maximum power है 38.26 BHP at 11,000 RPM की और torque है 26.5 Nm at 10,000 RPM पर with dual channel ABS सिख्थ नंबर पर आती है CF Moto 150 NK दोस्तो ये bike especially उन लोगों के लिए है जिनका budget कम है और वो एक अच्छी bike ढून रहे है तो उनके लिए 150 NK एक best option है नेकिड street fighter look है bike का और blue white का color combination bike में अलगी जान डाल देता है upside down suspension इसमें आते हैं लेकिन price cutting करके इंडिया में normal इस bike में आपको telescopic suspension मिलेंगे और launch date की बात की जाए तो April 2020 तक ये bike इंडिया में launch हो जाएगी और इसका expected price होगा एक लाख एक शोरूम जो की एक middle class family के लिए perfect price है इसके engine के बारे में बात किया जाए तो इसमें आपको मिलेगा 149.4 CC का single cylinder 4 stroke 2 valve FI liquid cooled BS6 engine जो maximum power generate करेगा 12 bhp at 8500 rpm की और torque produce करेगा 10.7 Nm at 7000 rpm और इस bike में आपको सिर्फ single channel ABS मिलेगा लेकिन आपको front और rear में दोने ही wheels पर disc brakes ज़रूर मिलेंगे 7th number की bike है कावसा की ninja ZX 250R दोस्तो इस bike की चर्चा इंडिया में काफी समय से चल रही थी लेकिन कुछ कारणों की वज़े से कावसा की इस bike को इंडिया में launch नहीं कर रहा था लेकिन जैसे ये bike इंडिया में launch होगी तो Honda CBR 250RR को इससे काफी तगड़ा मुकाबला करना पड़ेगा और अब इसकी launch date confirm हो चुकी है जुलाई 2020 को ये bike इंडिया में launch हो जाएगी और इसका expected price है 4 lakh extra room इंजिन की बात की जाए तो इसमें आपको मिलेगा 249 CC का 4 cylinder DOHC 16 valve fuel injected liquid cooled BS6 engine जिसकी maximum power होगी 56 BHP की और torque होगा 40 Nm का with dual channel ABS और power के मामले में तो दोस्तों ये bike Duke 390 को भी हरा सकती है और आखरी आठवे नंबर की bike है Royal Enfield Lovers के लिए Royal Enfield Bobber 838 दोस्तों bike इतना बलकी और heavy look produce करती है कि आपको देख कर ही मज़ा आ जाएगा Bobber sitting posture है तो आपको ride करने में भी मज़ा आएगा और आप long riding tour भी इस bike पर कर सकते हो बिना किसी परिशानी के launch date की बात की जाए तो September 2020 को ये bike launch हो जाएगी और इसका expected price है पांच लाख एक शोरूम इसके engine के बारे में बात किया जाए तो इसमें आपको मिलेगा 838cc का twin cylinder liquid cooled FI BS6 engine जिसकी maximum power है 90 bhp और torque है 100 newton meter का तो उमीद है कि आप सभी को मेरी वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को like कर दीजिए शेर कर दीजिए और bell icon को दमाना मत भूलना क्योंकि मैं आप लोगों के लिए रुजाना ऐसी ही वीडियो लाता रहता हूँ अभी के लिए thanks